नमस्कार साखियो एक बार फिर हरियाना के युवाओं के भविश्य को आंदकार की गर्त में धकेला जा रहा है खटर सहाब और दुशन चोटाला आए दिन युवाओं से नए नए तरीके से बदला लेते हैं कौशल रोजगार निगम के माध्यम से 2079 PGT और TGT बच्चों को नवंबर 2022 में भरती किया गया अब जून 2023 में कह रहे हैं कि उन अपॉइंटमेंट लेटर्स के कोई माइने नहीं और उन्हें सिरे से खारिज कर दिया जाएगा दूसरी तरफ HSSC के दुआरा जो 2019 में एड़टिजमेंट निकाली गई थी PGT और TGT के बच्चों की उसे खारिज कर दिया गया 2022 में फिर नया इश्टहर निकाला गया फिर उसे कोल्ट के अंदर उल्ठा दिया गया 40 से 50 हजार हरियाना के लड़के और लड़किया धक्के खा रही हैं ओवर एज हो गए हैं प्रंतु कोई नोकरी नहीं ना कोशल रोजगार निगम से नोकरी ना HSSC से नोकरी ना 2019 की PGT PGT की नोकरी ना 2022 की PGT PGT की नोकरी और एब एक नया तुगलकी फरमान जारी हो गया कहते हैं के नया objective टेस्ट और screening होगी उसके लिए software तयार किया जाएगा दुनिया में शायद ये पहली सरकार है जो software PGT PGT के लिए तयार करेगी और फिर भरती खरेगी खटर सहाब दुशन चोटाला जी आए दिन बच्चों के भविषय से खिलवाड बन करिये 2019 से जो हमारे बेटे बेटियां ओवरेज हो गए उनका क्या 2019 की भरतियां क्यों नहीं होई 2022 की भरतियां क्यों नहीं होई कौशल रोजगार निगम के जो 2079 पोस्ट की appointment जारी हुई उन्हें नौकरियां क्यों नहीं दी जा रही कब तक बच्चों के भविषय से मजाग चलेगा हर्याना के युवा आपको कभी माप नहीं करेंगे क्योंकि आए दिन बच्चों के भविषय से खिलवाड अब हर्याना को मन्जूर नहीं अब आपके जाने का विदाई का समय आ गया है धन्यवाद जेह